तो ही दोस्तों, चलिए बना लेते हैं रिपब्लिक डे के मौके पर संतरे की स्पेशल मिठाई। मीठी मीठी रेसिपी सभी को पसंद आती है और काफ़ी झटपट बनकर तैयार हो जाती है। बनाना इसे काफ़ी आसान है और इसके लिए ज़्यादा ingredients की ज़रूरत भी नहीं है और ये काफ़ी स्वादिष्ट भी लगती है। बस 5 मिनट लगते हैं इसे बनाने में, तो आप एक बार इसे ज़रूर बनाइएगा। रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, रेसिपी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पे संतरों का जूस अलग कर दिया है, एक गिलास जूस ले लिया है और उसी गिलास के हिसाब से आधा गिलास आपको ले लेना है कॉर्नफ्लोर। तो आप जो भी बर्तन ले रहे हैं उस बर्तन की मेजरमेंट के हिसाब से आधा कप ले लेना है। फिर ले लेना है कुछ dry fruits, घी और पीसी हुई चीनी। फिर रख देना है गैस पर हम एक बर्तन ले लेना है, उसमें संतरे का जूस, कॉर्नफ्लोर और पहले इसे अच्छे से मिलाना है। गैस पर इसे रखकर मैं इसे अच्छे से मिला रही हूँ। अभी फ्लेम को ऑन नहीं किया है, इसका ध्यान रखना है, फ्लेम को ऑन नहीं करना है। अच्छे से मिल जाए तो हमें डाल देना है चीनी, उसे भी मिला लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर पीसी हुई चीनी लिया है, आप नॉर्मल चीनी भी ले सकते हैं, पर पीसी हुई चीनी जल्दी घुल जाती है, इसलिए मैंने चीनी को पीस कर ले लिया था। सारी चीज़ों को मिलाने के बाद फ्लेम को ऑन कर देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम में लगातार चलाते रहेंगे, क्योंकि कॉर्नफ्लोर जल्दी गाढ़ा होने लगता है। इसका विशेष ध्यान देना है कि इसको आपको एक समान चलाना है, नहीं तो ये तलवे में चिपकने लगेगी और इसकी गुठलियाँ बनने लगेगी। तो गुठलियाँ नहीं बनने देना है, इसको एक समान चलाना है। देखिए कुछ इस तरह से तो सबसे अच्छा रहेगा। आप जो भी बर्तन लें उसका जो तलवा हो थोड़ा मोटा होना चाहिए और फैला हुआ हो तो काफ़ी अच्छा है, आपको चलाने में सुविधा होगी। फिर देखिए कुछ इस तरह से अब गाढ़ा होने लगे तो फ्लेम को स्लो करके हमें डाल देना है घी। अगर आपको लगे ये जल्दी जल्दी गाढ़ी हो रही है तो आप स्लो टू मीडियम फ्लेम में भी इसे पका सकते हैं। ध्यान रहे कि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। तो एक एक चम्मच घी डालते हुए भी इसे स्लो फ्लेम में कुछ इस तरह से चलाना है, जिससे ये तलवे को छोड़ने लगे और ये काफ़ी ट्रांसपेरेंट दिखने लगे। देखिए काफ़ी अच्छे से घी पी जाती है और ये घी को एब्जॉर्ब कर लेती है। तो यहाँ पर मैंने 2 बड़े चम्मच घी यूज़ किया था, सारा घी इसमें एब्जॉर्ब हो गया। फिर देखिए कुछ इस तरह से ट्रांसपेरेंट कुछ चिकनी सी दिख रही है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और हमने जो dry fruits कट करके लिया था, तो मैंने ले लिया था पिस्ता, काजू, बादाम और किशमिश कट करके एक प्लेट में फैलाकर ले लिया था। आप अपनी इच्छा अनुसार कोई भी dry fruits ले सकते हैं। कुछ इस तरह से देखिए फैला लिया है। अब गर्म में ही इसे डाल देंगे, नहीं तो ये ठंडी होकर जल्दी से जम जाती है। तो अभी गर्म है तो इसको डाल देते हैं और इसको एक समान कर लेते हैं, जिससे ये थोड़ी चिकनी हो जाए। तो अच्छे से ऊपर से दबाते हुए एक समान फैला लेंगे।
जिससे ये एक समान हो जाए। अच्छे से फैला लेंगे। अब इसे हम ठंडी होने देंगे। कुछ इस तरह से देखिए सेट हो चुकी है, ठंडी भी हो चुकी है। तो अब हम इसे दूसरी प्लेट में निकाल लेते हैं। कुछ इस तरह से काफ़ी आसानी से देखिए निकल जाती है। हल्का सा टैप करेंगे और ये निकल जाएगी। देखिए और काफ़ी अच्छी लग रही है ना देखने में। तो बस अब हम इसे कट करके देखते हैं। कट करने के बाद ये और भी अच्छी लगेगी। तो देखिए मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी अच्छी बनकर तैयार हो गई है। dry fruits की वजह से ये देखने में भी काफ़ी अच्छी लग रही है, स्वाद भी काफ़ी अच्छा लगता है। इसमें अलग से कोई भी फ्लेवर यूज़ नहीं करना है क्योंकि इसमें ऑरेंज का अपना एक फ्लेवर है। तो अब हम इसे कट करके देखते हैं। देखिए काफ़ी सॉफ्ट सॉफ्ट स्पॉन्जी स्पॉन्जी बनकर तैयार हो गई है। तो हम आसानी से इसे कट भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। देखिए मैं कट करके दिखाती हूँ। आप इसे मिठाई बोले, हलवा बोले, कुछ भी बोल सकते हैं। ये रेसिपी काफ़ी ज़बरदस्त बनती है। तो आप इसे ऑरेंज का हलवा बोल सकते हैं, ऑरेंज की मिठाई बोल सकते हैं। बच्चों को काफ़ी पसंद आती है, बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी बनकर तैयार होती है। देखिए कुछ इस तरह से कट कर लिया है और ये काफ़ी सॉफ्ट भी बनी है। तो अब हम इसे अच्छे से चारों तरफ से कट कर लेते हैं। मैं ट्रायंगुलर कट कर रही हूँ। अगर आपका स्क्वायर बर्तन रहता तो आप स्क्वायर भी कट कर सकते थे। तो कुछ इस तरह से मैंने कट कर लिया। सारे पीसेस कट करने के बाद कुछ इस तरह से तैयार हो गई। तो ये रेसिपी काफ़ी अच्छी बनी थी, आप भी इसे ज़रूर बनाइए। रेसिपी अच्छी लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप सब खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय भारत, जय हिंद, थैंक यू। और आप सबको रिपब्लिक डे की ढेर सारी शुभकामनाएं। Happy Republic Day.